देखिए, अब मैं आपको पास्ट टेंस का पहला भाग पढ़ाने जा रहा हूँ। पास्ट टेंस का पहला भाग पढ़ाने जा रहा हूँ जा रहा हूँ, जिसे past indefinite tense के नाम से जाना जाता है। इसकी पहचान हम लोग देख लेते हैं। रिकॉग्नाइजेशन देखिए पहचान। जब किसी हिंदी क्रिया शब्द के अंत में ता था, ती थी, ते थे, या, ए, आ, ई ई आदि शब्द आते हैं तो उसे हम past indefinite tense के नाम से जानते हैं या तो past indefinite tense कहते हैं। ऑलवेज रिमेंबर, इसमें देखिए एक बात याद रखने की या सदैव याद रखने की बात है जो हमें हमेशा याद रखना चाहिए। Past indefinite tense में बीते हुए समय में किसी क्रिया या घटना के बारे में बताया जाता है। पास्ट टेंस में, पास्ट टेंस में बीते हुए समय में, past indefinite tense में बीते हुए समय में किसी क्रिया या घटना के बारे में बताया जाता है, अर्थात जो घटना बीत जाती है, जो क्रिया होकर हो चुकी होती है, उसके बारे में हमें सूचित किया जाता है, हमें बताया जाता है, उसे हम past indefinite tense कहते हैं। यानी कि जिस वाक्य में कोई कोई क्रिया या कोई घटना हो चुकी है उसके बारे में अगर हमें सूचना मिले या दी जाती है तो वो past indefinite tense कहलाता है। आप पहचान देख ही रहे हैं, जि-, जिसके वाक्य में ता था, ती थी, ते थे या ए ई आ ई आदि शब्द आते हैं उसे हम past indefinite tense कहते हैं। ठीक है, ये याद रखिए आप। अफर्मेटिव सेंटेंस, सकारात्मक वाक्यों में सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, यानी ही सी इट व name, I we you they व नेम्स के साथ हम helping verb, past indefinite tense का हेल्पिंग वर्ब क्या है हमारा, हमारा सॉरी देखिए past indefinite tense का हेल्पिंग वर्ब did होता है, वो नेगेटिव में होता है, इंटरगेटिव में होता है, लेकिन अफर्मेटिव में इसके हम क्रिया के सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। ठीक है, सकारात्मक वाक्यों में सिंगुलर सब्जेक्ट प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब के सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म नहीं सेकंड फॉर्म का प्रयोग हम करेंगे। ठीक है, फार्मूला देख लीजिए, पहले सब्जेक्ट लिख दीजिएगा, उसके वर्ब का सेकंड फॉर्म, जैसे रीड है रेड हो जाएगा, गो है तो वेंट हो जाएगा, राइट। उसके बाद जैसे प्ले है तो प्लेड हो जाएगा, राइट है तो रोट हो जाएगा। उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट लिखना है। ठीक है, जैसे आप सेंटेंस देखते हैं, वह अंग्रेजी सीखता था, देखिए ता था शब्द आया, इससे मालूम हो गया ये past indefinite tense है। ठीक है, वह अंग्रेजी सीखता था, ही लर्न इंग्लिश, मैंने उससे कहा, I said to him, कहा आ, माता जी ने खाना बनाया, माता जी कुक्ड फूड, बिजली भाग गई। देखिए एक बिजली लड़की का भी नाम हो सकता है, बिजली जो हम लोग जो हमारे घरों में रहते आती है, जिसे हम लोग टीवी पंखा लैपटॉप चलाते हैं, मोबाइल चार्ज करते हैं, तो बिजली रैन वे भी हो सकता है। यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी वेंट आउट, बिजली भाग गई, इलेक्ट्रिसिटी वेंट आउट, चोर भाग गया, the thief रैन वे। यहाँ पे देखिए क्रिया run ran, ran run first form है, रैन सेकंड फॉर्म है। यहाँ भी, यहाँ भी देखिए go, go out, went out, यहाँ पे वेंट आउट हो गया, यहाँ पे से का सेड हो गया, यहाँ लर्न का लर्नट हो गया, लर्नट। ठीक है, आइए हम लोग इसका नेगेटिव देखते हैं। देखिए नेगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य, नेगेटिव सेंटेंस को नकारात्मक वाक्य कहते हैं जिसमें नहीं और न शब्द का प्रयोग किया जाता है। नकारात्मक वाक्यों में हेल्पिंग वर्ब did का प्रयोग करके क्रिया के फर्स्ट फॉर्म को लिखते हैं। अभी हमने past indefinite tense में ये जाना कि हमें अफर्मेटिव में, अफर्मेटिव में हमें वर्ब के सेकेंड फॉर्म का प्रयोग करना है, बल्कि जबकि हमें past indefinite tense के नेगेटिव में नेगेटिव में हमें हेल्पिंग वर्ब डिड का प्रयोग करके क्रिया के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है, ठीक है, सेकंड फॉर्म का प्रयोग नहीं करना है, याद रखिएगा। अगर ता था ती थी शब्द लगा, किसी क्रिया के अंत में आया है और नहीं शब्द है तो आपको did not लगा के ही उस वाक्य को पूरा करना होगा। Subject plus did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट लगाना होगा। जैसे देखिए, मायावती ने चुनाव नहीं लड़ा, Mayawati did not elect the election, Mayawati did not contest the election. मैं इस तालाब में नहीं नहाता था, I did not bath in this pond. बंदर पेड़ पर नहीं चढ़ा, the monkey did not climb in the tree. मैंने उसे नहीं देखा, I did not see him. Bhajpa ने गरीबों की मदद नहीं की, Bhajpa did not help the poors. Sapa ने दो हज़ार बाईस में चुनाव नहीं जीती, Sapa did not win the election in 2022। तो ऐसे सेंटेंस आप बना सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस, ऐसे वाक्यों में क्या शब्द से वाक्य की शुरुआत होती है, क्या शब्द के लिए हेल्पिंग वर्ब डिड को लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को लिख देते हैं, ठीक है। सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस, ऐसे वाक्यों में क्या शब्द से वाक्य की शुरुआत होती है और क्या शब्द के लिए हेल्पिंग वर्ब डिड को लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को लगा देते हैं। पहले आप डिड लगाना है आपको, फिर सब्जेक्ट लगाना है, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाना है, फिर आपको ऑब्जेक्ट, फिर क्वेश्चन मार्क। क्या राम अंग्रेजी सीखता था? Did Ram learn English? देखिए यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्या मैं दिल्ली में रहता था? Did I live in Delhi. क्या तुम बाजार गए? Did you go to market. यानी जहाँ पर डिड शब्द का प्रयोग किया जाएगा वहाँ पर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है। क्या वे क्रिकेट खेले? Did they play cricket. क्या राहुल गांधी ने स्टेज पर भाषण दिया? Did Rahul Gandhi give या deliver speech on the stage. क्या तुम नदी में नहा नहाने आते थे? Did you go to, क्या तुम नदी में नहाने जाते थे? Did you go to bath in the river. ठीक है, ये हमारा था सिंगल इंट्रागेटिव। आइए हम डबल इंट्रागेटिव देखते हैं। डबल इंट्रागेटिव सेंटेंस, ऐसे वाक्यों में जिनमें क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, कब प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आते हैं, ऐसे शब्दों के अंग्रेजी वाक्य के पहले लगा देते हैं। भूतपूर्व नियम सब वही चलेगा जो आप अभी तक पढ़ते आए हैं, समझते आए हैं। डब्ल्यू एच यानी कि इन सब what, why, when, where, how much, how many. उसके बाद आपको डेट लगा देना है, डेट के बाद आपको नॉट रहेगा, नॉट लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको लगाना होगा सब्जेक्ट, क्या लगाना होगा? सब्जेक्ट। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर आपको ऑब्जेक्ट, फिर क्वेश्चन मार्क लगाना होगा। ठीक है, जैसे यह तुमने क्या किया, वाट, क्या सब बीच में आया है, पहले वाट हो गया, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब डिड, उसके बाद सब्जेक्ट you, उसके बाद क्रिया किया do this. पिताजी कहाँ गए, वेयर did father go. तुम वहाँ क्यों गए, why did you go there. दरवाज़ा किसने खटखटाया, who knocked door. तुमने यह सब कैसे किया, how did you do this all. देखिए किसने, दरवाज़ा किसने मतलब कौन खटखटाया, तो यहाँ पर देखिए जो हु शब्द है वो हमारा, हु जो शब्द है वो हमारा हु जो सब्जेक्ट, जो हु जो स-, मतलब शब्द है या वर्ड है वो सब्जेक्ट की तरह यूज करते हैं हम, सब्जेक्ट की तरह वह यूज किया जाता है और हु वाले सेंटेंस को हम अफर्मेटिव सेंटेंस की तरह बनाते हैं। ठीक है, आइए हम इसको भी देख लेते हैं। देखिए ऑलवेज रिमेंबर, हु को सब्जेक्ट की तरह यूज करते हैं, हु वाले सेंटेंस को अफर्मेटिव सेंटेंस की तरह बनाते हैं तथा वर्ब की सेकेंड फॉर्म को यूज करते हैं। ठीक है, हु जो वर्ड अगर कहीं भी रहेगा याद रखिएगा वो हमारा क्या होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट की तरह चलेगा, यानी कि वो हमारा सब्जेक्ट की तरह काम करता है। ठीक है, और यह अफर्मेटिव सेंटेंस जहाँ भी हु रहेगा वह हमेशा क्या बनेगा हमारा, अफर्मेटिव सेंटेंस की तरह बनाते हैं। ठीक है, तुम्हें कौन बुलाया है, who called you, second form, तुम्हें कौन नहीं बुलाया, तुम्हें कौन नहीं बुलाया, तो यहाँ हो जाएगा whom did you not call, तब यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, ठीक, ओके, ये भी हो गया समाप्त। Thank you, thank you so much for watching this video. Okay, thank you.